I tried inversion method for seven days. सीधा लटकने से हाइट बढ़ती है और उल्टा लटकने से बाल। What a logic. But ऐसा क्या सच में पॉसिबल है? Let's check it out. Cause मैं इसे ट्राई करने जा रही हूँ 7 डेज के लिए। डे 1, इस Inversion method से आप अपने 1 से 2 इंच बाल बड़े कर सकते हैं, वो भी बस एक वीक में। साउंड्स क्रेजी राइट? बट ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, ऐसा ये वीडियोस एंड आर्टिकल सजेस्ट करती हैं।
पर रवीना, हमें ऐसा क्या करना होगा कि हमारे बाल इतनी जल्दी ग्रो होंगे?
सिंपल, आपको इस Inversion method में ओनली 2 स्टेप्स फॉलो करने हैं। स्टेप 1, आपको हल्के हाथों से बस 5 मिनट के लिए अपने स्कैल्प पे मसाज करना है। देन स्टेप 2, आपको ओनली 4 मिनट्स के लिए अपसाइड डाउन पोजीशन में रहना है। बस। अब आप सोच रहे होगे पर ऐसा करने से हमारे बाल कैसे बड़े होंगे? अकॉर्डिंग टू साइंस, जब भी हम अपसाइड डाउन पोजीशन में आते हैं हमारी स्कैल्प में ब्लड फ्लो फास्ट हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन होता है, which ultimately stimulate hair growth. और ये सारा कमाल ग्रेविटी का है। डे 2,
दीदी, आप स्कैल्प मसाज के लिए कौन सा हेयर ऑयल यूज कर रहे हो?
मैं यूज कर रही हूँ combination of 3 oils, that is 1 spoon coconut oil, 2 drop of tea tree essential oil and 1 drop of lavender essential oil. अब इन तीनों को अच्छे से मिक्स करूंगी। वाह, इसकी स्मेल बहुत प्लीज।
पर रवीना, हमारे पास तो एसेंशियल ऑयल नहीं है, हम क्या करें?
कोई बात नहीं, आप अपना नॉर्मल हेयर ऑयल यूज कर सकते हो। डे 3, आज का वेदर बहुत अच्छा है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने पास वाले पार्क में जाके ऑयलिंग कर लूं। I know it sounds awkward, और सच में मुझे बहुत अजीब लग रहा था जब मैं वहां पे ऑयलिंग कर रही थी।
A few moments later.
फिर मैंने सोचा क्या फर्क पड़ता है, मैं अपना चैलेंज कंप्लीट कर लेती हूँ, आखिर अपने बाल जो बड़े करने हैं।
आज लग रहा है मुझे ऐसा जूम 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 जूम। <laughs> चलो ठीक है, बाय बाय। अब मैं थोड़ा पार्क का एंजॉय कर लेती हूँ।
डे 4,
Raveena, daily hair oiling करना पड़ेगा, मतलब डेली हेयर वॉश?
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने तो हर 2 दिन के बाद हेयर वॉश किया है।
गर्मी, बहुत गर्मी लग रही है यार, बहुत ज़्यादा।
डे 5, इसे बहुत ही हल्के हाथों से 5 मिनट के लिए अपनी स्कैल्प पे मसाज करना है। देन बस आपको 4 मिनट के लिए अपसाइड डाउन पोजीशन में रहना है। याद रखें इसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एक्सीड नहीं करना है। तो आप चाहें तो टाइमर भी सेट कर सकते हैं, लाइक मी।
रवीना, क्या हम भी इसे ट्राई कर सकते हैं?
हाँ जी बिल्कुल, आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं। बट जिन्हें भी ये प्रॉब्लम है या ये फेस कर रहे हैं वो ये चैलेंज बिल्कुल भी ट्राई ना करें। डे 6,
रवीना, क्या हम इसे सात दिन से ज़्यादा दिन ट्राई कर सकते हैं क्या?
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आपकी बॉडी का जो ब्लड फ्लो है उसका बैलेंस बिगड़ सकता है, तो ये रिस्क बिल्कुल भी ना लें। बट हाँ, अगर आप चाहते हैं तो इसे हर मंथ कंटिन्यू 7 डेज के लिए ट्राई कर सकते हैं। ये सीक्वेंस फॉलो करिए और पूरे साल ट्राई कर लीजिए, क्या प्रॉब्लम है। डे 7। वैसे ये Inversion method मुझे कैसे पता चला ये आपको पता है? हमारी जो छोटी सी यूट्यूब फैमिली है ना, उसमें से एक क्यूट मेंबर जिनका नाम आयशा इकबाल है, उन्होंने मुझे बोला था कि मैं Inversion method ट्राई करूं और अपने result आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो अगर आप भी चाहते हो कि मैं कोई न्यू चैलेंज ट्राई करूं या फिर कोई skin care hair care mask try करूं और आपके साथ Real result शेयर करूं, तो आप भी जल्दी से कमेंट कर दो। So now it's time for the measurement. मेरे बाल कितने बड़े हो गए, लेट्स सी the result. जब मैंने एक मंथ के लिए हेयर ग्रोथ ऑयल ट्राई किया था, मेरे बाल 1 इंच ग्रो हुए थे, वो भी बस एक मंथ में। देख रहे हो ना कितनी स्लो hair growth है, तो फिर एक वीक में क्या ही हो जाएगा। बट ठीक है, न्यू मेथड है, मेजरमेंट तो बनता है। मैंने ये चैलेंज स्टार्ट करने से पहले अपने बाल स्ट्रेट कर लिए थे ताकि प्रॉपर मेजरमेंट आए और कोई एरर ना आए। और सेम मैंने ये चैलेंज कंप्लीट होने के बाद किया। तो अब आप Before and After दोनों का मेजरमेंट देख लो। बिफोर में मेरे बाल 26 इंच है एंड आफ्टर में 27। What means 1 inch growth. Front से भी देख लेते हैं। मेरे बैंग्स बिफोर में 9.5 इंच है एंड आफ्टर में 10 inch. What half inch growth. अब ये कैसी ग्रोथ है, पीछे से 1 इंच बाल बढ़े हुए हैं और आगे से हाफ। लगता है आगे प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन नहीं हुआ। <laughs> खैर जो भी हो, मेरे लिए तो इट्स लाइक मैजिक। 1 इंच वो भी बस 1 वीक में, है ना मैजिक। बहन ये तो है एक वीक का चैलेंज, बट अगर आप कुछ और इंचेस चाहते हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देखना।